आप सोचेंगे तो पाएंगे कि हंसी खुशी से लबरेज HolkarMahal का नज़ारा बदल रहा है। जी हाँ, मल्हार राव होलकर के महल का वातावरण अशांत सा हो गया है। उसकी स्थिति कहीं की चाल अब लड़खड़ाने लगी है। और अगर बात महल के अंदर की करें तो सब सीधे दिखाई देते हैं, मगर असल में सब डगमगा रहे हैं, लड़खड़ा रहे हैं। जी हाँ, raja aur rani की चाल भी लड़खड़ाने लगी है। कैसे बताता हूँ। Subedar Malhar rao holkar के सामने तीस हजार सैनिकों की दुश्मन सेना है। उन्होंने इसके लिए बहुत कुछ सोचना है, करना है। भले अभी वो अहिल्या की, जो अहिल्या को माँ सरस्वती का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है, इसके लिए वो खुश हैं, मगर साथ में उनका सारा ध्यान राज्य की सुरक्षा पर है। वहीं जहां वो प्रजा जिसको अपनी संतान मानते हैं, वो अब अहिल्या की पढ़ाई की बात पर प्रजा के जो पुरुष या मर्द जो संतानें हैं, उनकी जो मर्द हैं, वो सभी नाखुश हो जाएंगे बिल्कुल। और इसका असर दुश्मन सेना से लड़ाई और जीत की मल्हार राव की रणनीति पर भी पड़ेगा। व्यवधान तो पैदा कर ही सकती है स्थिति। और यहाँ मेन बात यह है कि जैसा द्वारका बाई, अ, खंडेराव को कहती है कि अगर अहिल्या रानी अहिल्याबाई पढ़ लेती है तो वो तुम्हारे सर पे बैठेगी, यही बात जनता के हर पुरुष संतान या हर मर्द के मन में आएगी कि पत्नियां यदि पढ़ लिख गई तो वो तुम्हारे सर पर बैठेंगी। दूसरा, रानी गौतमा पुत्र मोह में टूट रही है और रानी होने के नाते गौरवान्वित भी है, मगर पुत्र को टूटता देखकर या दुखी देखकर किसी भी मां की चाल लड़खड़ा जाएगी, स्वाभाविक है। और रानी द्वारका जो हमेशा गद्दी के चक्कर में चलती ही टेढ़ी चालें हैं, उन्होंने अब अपनी चाल को और भी तिरछा कर लिया है और खंडेराव को झूठे मातृत्व के जाल में उलझाकर वो उसे और भी गम में या अपने आप को कम आंकने में लगा देगी। इससे खंडेराव की चाल डगमगाने वाली है। भले वो अपने आप को कमरे में बंद कर ले, मगर स्थिति इससे संभलेगी नहीं बल्कि बिगड़ेगी। और इन बातों का असर अहिल्या और खंडेराव के रिश्ते के साथ साथ राजा मल्हार राव पर भी पड़ेगा। अब ये कि अहिल्या खंडेराव की डामाडोल चाल और मृदंग पर लड़खड़ाती उंगलियों से जीत कर भी हारा हुआ महसूस करेगी। रानी गौतमा और अहिल्या की स्थिति मेरे ख्याल से तो एक जैसी होने वाली है। हालांकि ये बातें सिर्फ माँ और पत्नी ही समझ सकती है, लेकिन मैंने कुछ प्रयास किया है और आपको यदि उचित लगे और तो आप भी प्रयास कीजिएगा इसको समझने का। अपने विचार और प्यार साझा जरूर कीजिएगा।